अल्दुआनी में लिगतार मिल रही धमक्यों के बाद आखिरकार कुमाउज वेलर्स के मालक की बेटे पार बाइक सवार बदमाशों ने फाइरिंग कर दी हमने में व्यापारी बाल बाल बज गया उस वक्त तो बदमाश भाग गये लेकिन बाद में फिर से टुहू लेने आए तो पुलिस ने पीछा किया हालक की बदमाश पुलिस के हाथ नहीं आ सके और अंधेरे और सक्री गलियों का फायदा उठा कर भागने में काम्याब रहे कुमाओ जोलर्स के स्वामी रामश राण वर्मा के बेचे राजीव वर्मा वुधार राद दुकान बंद कर करीम तस बजे खर पहुँच रहे थे कि पीछे से बाइक से आए दो बदमाशों में से एक ने उन पर फायरिंग शुरू कर दी पूली के आवास सुनकर परिजवार जन घर से बाहर निकल कर आये और राजीव को भी तर ले गए इससी बीच उस उचना पर पूलिस के आलापसर भी मौके पर पहुँच गए पूलिस के सामने ही राजीव के मुबाइल पर वाट्सअप कॉल आई कॉलर ने लोरेस विस्टनुई के नाम से धंकी दी और इसकी जुआनकारी पूलिस को दी गए उसके बाद मौके पर पहुँचे पूलिस ने वाइक सवार आरूपियों को पकड़ने की कूशिश की लेकिन वो भागने में कामयाब रहे हलाकि पूलिस ने मामला दर्स का चांच शुरू करती है हाज़वानी से दीपक अदिकारी की रिपोर्ट कर ये गटना की गई कि इनके द्वरह उसको आइडेंटिफाई किया गया है और 307 का मुकदमा उस पर पंजिकरित किया गया है ये इन पर लगातार प्रेजर बना रहा था आपने मुकदमे वापस लेने का और एक्सटरसन की कॉल कर रहा था इसके लिए पूरू मार दिवाली के पास एक मुकदमा और कायन किया गया था और कल जो दो आदमी जिनके दौरह ये फैर किया गिया है उनमें से पीछे वाले को इनके दौरह इडेंटिफाई किया गया है मनलोजा दिखाई के रूप में और पुलिस की इसमें तीन टी में काम कर रही हूं और जल्दी इसमें किरफ़ता रही हूं